Hello friends, welcome to Watcher Addictive. हाजिर हूँ आपके लिए एक नए वीडियो के साथ। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक ड्रामा एरोटिक मूवी को, जो कि साल 2011 में रिलीज हुई थी, जिसे स्टीव मैक्यून ने डायरेक्ट किया था। और बात करें इसकी आईएमडीबी रेटिंग के बारे में, जो है 7.2 आउट ऑफ 10 स्टार। मूवी के स्टार्ट होते ही हम एक व्यक्ति को देखते हैं जिसका नाम ब्रेंडन होता है, जो 40 साल का है और अभी तक उसकी शादी नहीं हुई है। न्यूयॉर्क में वह अकेला रहता है। उसकी एक सिस्टर है जिसका नाम सीसी है, जो लॉस एंजलिस में रहती है। पिछले कुछ दिनों से वह ब्रेंडन को कॉल कर रही है, लेकिन ब्रेंडन उसका कॉल रिसीव नहीं करता और उसे इग्नोर करता है। फिर एक दिन वह एक लड़की को बुलाता है और पैसे देकर उसके साथ सेक्स करता है। इससे हमें पता चलता है ब्रेंडन सेक्स एडिक्टिव है। उसके दिमाग में यही सब चलता रहता है। वह लैपटॉप पर पॉर्न वीडियो देखता है और उसके बाद वह मुट्ठी मारता है और हर लड़की को वह बहुत गंदी नज़र से देखता है। जब वह मेट्रो में जा रहा था तब उसे एक लड़की पसंद आती है। ब्रेंडन उसे देख रहा था, वह लड़की भी उसे देख रही थी, लेकिन कुछ ही देर में वह समझ जाती है ब्रेंडन के इरादे ठीक नहीं हैं। अगले स्टेशन पर वह उतर जाती है। ब्रेंडन उसे फॉलो करता है। फिर वह लड़की भीड़ में खो जाती है। इसके बाद ब्रेंडन ऑफिस जाता है। उसका बॉस डेविड सिर्फ उसका बॉस ही नहीं, उसका फ्रेंड भी होता है। इसके बाद दोनों क्लब जाते हैं। उधर डेविड को एक लड़की पसंद आती है और डेविड उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है, लेकिन वह लड़की डेविड को नहीं ब्रेंडन को पसंद करने लगी थी। क्लब से निकलकर वह लड़की ब्रेंडन को लिफ्ट देती है और कार में ही ब्रेंडन उसकी बजाता है। इसके बाद वह घर आकर देखता है उसकी सिस्टर सीसी आई हुई है। वह एक सिंगर है और लॉस एंजलिस के क्लब में वह गाना गाती थी। अब वह न्यूयॉर्क में शिफ्ट हो गई है। वह अपने बॉयफ्रेंड के साथ रहने वाली थी, लेकिन अब उसके साथ उसका ब्रेकअप हो गया है और अब उसके पास रहने की कोई जगह नहीं है। अब वह ब्रेंडन के घर पर रहना चाहती है और ब्रेंडन से बहुत रिक्वेस्ट करती है, लेकिन ब्रेंडन के घर में सिर्फ एक ही बेडरूम है और उसके रहते ब्रेंडन की प्राइवेसी भी ख़त्म हो जाएगी। ये सोचकर ब्रेंडन उसे मना कर देता है, बट फाइनली सीसी उसे मना लेती है। वह कहती है वह सोफे पर सो जाएगी। फिर हमें पता चलता है उनका बचपन भी ठीक नहीं था और बचपन में वह अब्यूज़ होते थे। अगले दिन सीसी क्लब जाती है, तब ब्रेंडन भी ऑफिस जा रहा था। तभी सीसी गाना सुनने के लिए ब्रेंडन को इनवाइट करती है। ब्रेंडन कहता है ऑफिस के बाद अगर उसे टाइम मिला तो वह ज़रूर आएगा। फिर हम देखते हैं उसके ऑफिस में कंप्यूटर वायरस का इशू चल रहा है और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसके कंप्यूटर को फॉर्मेट करने के लिए ले जाया गया है। ये सुनकर ब्रेंडन को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि कंप्यूटर में उसका पॉर्न कलेक्शन था जो उसे उसकी जान से भी प्यारा था, लेकिन अब वह डिलीट हो जाएगा। फिर वह अपने बॉस डेविड पर बहुत गुस्सा करता है।
वह उससे कहता है, कंप्यूटर को ले जाने से पहले एटलीस्ट एक बार उससे पूछ सकते थे। डेविड को समझ नहीं आता आखिर ब्रैंडन ऐसे रिएक्ट क्यों कर रहा है। उल्टा वह उससे पूछता है, इवनिंग में तुम क्या कर रहे हो? ब्रैंडन उससे कहता है, मेरी सिस्टर सिंगर है और क्लब में वह गाना गाती है, इवनिंग में मैं उधर ही जा रहा हूँ। डेविड उससे कहता है वह भी साथ जाएगा। ऑफिस के बाद ये दोनों सीसी से मिलने उसके क्लब जाते हैं। उधर सीसी गाना गा रही थी। उसका गाना सुनकर ब्रैंडन इमोशनल हो जाता है। डेविड और बाकी लोग सीसी की तारीफ़ करते हैं। इसके बाद सीसी उन दोनों को ज्वाइन करती है। फिर ये लोग ड्रिंक करते हैं और एक दूसरे के बारे में बात करते हैं। फिर डेविड सीसी के साथ फ्लर्ट करने लगता है। ये देखकर ब्रैंडन को गुस्सा आता है, पर वह कुछ रिएक्ट नहीं करता। फिर वहाँ से निकलकर ये लोग ब्रैंडन के घर पर आते हैं। ब्रैंडन को बिना बताए ये लोग ब्रैंडन के रूम में जाकर घपाघप करते हैं। फिर ब्रैंडन बाहर से उनकी आवाज़ सुनता है, लेकिन वह कुछ नहीं कर पाता क्योंकि डेविड उसका बॉस है। अगर वह डेविड को कुछ कहेगा तो उसकी नौकरी जा सकती है और वह चुप रहता है। फिर वह जॉगिंग करने के लिए बाहर चला जाता है। जब वह घर वापस आता है तब डेविड और सीसी वहाँ पर नहीं थे। फिर वह बेडशीट चेंज करके सो जाता है। कुछ देर बाद सीसी उसके पास आकर लेट जाती है, लेकिन ब्रैंडन उस पर चिल्लाता है और उसे रूम से निकाल देता है। अगले दिन डेविड उसे अपने कैबिन में बुलाता है। डेविड उसे कहता है, तुम्हारे कंप्यूटर में बहुत सारे पॉर्न वीडियोज़ थे, तुम ऑफिस में दिन भर ये सब करते हो, ऐसा इस ऑफिस में नहीं चलेगा। लेकिन ब्रैंडन कोई जवाब नहीं देता और चुपचाप वहाँ से निकल जाता है। पिछले कुछ दिनों से वह अपने ऑफिस कलीग मरियन के साथ फ्लर्ट कर रहा है। मरियन का डिवोर्स हो चुका है और ये जानने के बाद उसकी बजाना चाहता है। आज रात वह उसे डिनर के लिए पूछता है। मरियन भी राजी हो जाती है। ऑफिस के बाद ये दोनों डिनर पर जाते हैं। ये दोनों बहुत सारी बातें करते हैं। फिर ये दोनों अपने अपने घर चले जाते हैं। घर आकर वह मुट्ठी मार रहा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी बहन उसे देख लेती है। फिर वह उससे माफ़ी मांगती है। ब्रैंडन उस पर गुस्सा करता है और जो मर्जी उसे सुनाता है। सीसी अपसेट होकर घर से निकल जाती है। ब्रैंडन के पास जितनी भी सीडी, मैगजीन, यहाँ तक कि वह अपना लैपटॉप भी डस्टबिन में फेंक देता है। अगले दिन वह मारियन को लेकर फाइव स्टार होटल में जाता है और वहाँ वह ड्रग्स लेता है। फिर ये दोनों सेक्स करने लगते हैं, लेकिन ड्रग्स के ओवरडोज होने के कारण वह मरियन को अच्छे से सेटिस्फाई नहीं कर पाता, इसलिए मरियन गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है।
जब सीसी घर पर आती है तब ब्रैंडन उससे पूछता है, इतनी देर तक तुम कहाँ थी? सीसी कहती है, वह डेविड के साथ थी। फिर ब्रैंडन उससे कहता है, डेविड की शादी हो चुकी है, क्या तुम्हें ये बात पता है? उसका एक बेटा भी है। सीसी कहती है, हाँ मुझे पता है, उसने सब कुछ मुझे बता दिया था। ब्रैंडन उसे डेविड से मिलने से मना करता है, पर सीसी नहीं मानती। तब ब्रैंडन कहता है, कल ही तुम इस घर से चली जाओ, मुझे नहीं पता तुम कहाँ जाओगी, मेरे घर में तुम्हारे लिए जगह नहीं है। सीसी कहती है, तुम मेरे भाई हो, हम फैमिली हैं और मेरा ख्याल रखना तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। तब ब्रैंडन कहता है, मैंने तुम्हें जन्म नहीं दिया, तुम मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हो। ये कहकर वह घर से निकल जाता है और एक बार में जाकर एक लड़की से मिलता है और वह उससे गंदी गंदी बातें करने लगता है। उसे होटल रूम में चलने के लिए कहता है। उस लड़की का बॉयफ्रेंड वहाँ आ जाता है और उसे बहुत मारता है। इसके बाद वह एक नाइट क्लब में एंटर होने की कोशिश करता है, लेकिन गार्ड्स उसे गेट पर ही रोक देते हैं क्योंकि क्लब में पहले से ही बहुत भीड़ होती है। फिर उसे रोड की दूसरी तरफ एक गे क्लब दिखता है और वह वहाँ जाता है और एक लड़के से मिलता है और उसी लड़के के साथ सेक्स करता है। वहाँ से निकलने के बाद उसे सीसी का कॉल आता है, वह रिसीव नहीं करता। सीसी बार बार उसे कॉल करती रहती है, लेकिन वह उसे इग्नोर करता है। फिर वह एक चीप होटल में जाकर दो लड़कियों से मिलता है और उनके साथ भी घपाघप करता है। अगली सुबह में मेट्रो से घर आता है। फिर एक स्टेशन पर ट्रेन रुक जाती है क्योंकि एक लड़की ने वहां पर सुसाइड की है। ब्रैंडन ये सुनकर घबराने लगता है और सीसी को बार बार कॉल करता है, लेकिन सीसी कॉल रिसीव नहीं करती। वह भागते हुए घर पहुंचता है। सीसी उसे बाथरूम में मिलती है। उसने सुसाइड अटेम्प्ट की थी, लेकिन उसकी सांसें चल रही होती हैं। ब्रैंडन तुरंत उसे हॉस्पिटल ले जाता है। कुछ देर बाद सीसी को होश आता है। वह ब्रैंडन को देख पाती है। ब्रैंडन उससे माफ़ी मांगता है और कहता है अब से वह उसका ख्याल रखेगा। ये कहते हुए वह रोने लगता है। उसे लगता है कि वह बहुत सेल्फिश है, लेकिन अब वह खुद को बदलना चाहता है क्योंकि सीसी उसकी सिस्टर है और वह उसकी फैमिली है और अब वह उसके साथ ही रहेगा। उसके कुछ दिनों बाद वह ऑफिस जा रहा होता है। मेट्रो में उसे वही लड़की दिखती है जिसे हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था। ब्रैंडन दूसरी तरफ देखने लगता है, लेकिन वह लड़की अभी भी ब्रैंडन को देख रही थी और वह ब्रैंडन के साथ फ्लर्ट कर रही थी, लेकिन ब्रैंडन अब बदल चुका था और कोई रिस्पॉन्स नहीं करता। और इसी के साथ ये मूवी ख़त्म हो जाती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो को पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।